घरों में अक्सर आपने देखा होगा छोटे बच्चे खेलने कूदने जाते हैं, चोट लगवा के आ जाते हैं। स्त्रियां घर में सब्जी वगैरह काटती हैं, सब्जी काटते काटते चाकू वगैरह लग जाता है, या घर में कोई तीखी चीज होती है वो लग गई, कट लग गया, कहीं सीढ़ियों वगैरह से चोट लग गई, कहीं ना कहीं छोटी मोटी चोट, घाव, जख्म अक्सर होते रहते हैं। और उसके लिए ऐसा भी नहीं कि हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत है या डॉक्टर को दिखाना ही ज़रूरत है। first aid जैसे काम की ज़रूरत होती है कि उसी समय तुरंत उसे कैसे संभाल लिया जाए, और इसके लिए इतनी हैवी एंटीबायोटिक्स की मेरी समझ से ज़रूरत भी नहीं होती। तो क्या ऐसा काम किया जाए जिससे कि आप घर पर ही आप इसे रिपेयर कर लें, घर पर ही फिक्स कर लें, घर पर ही ठीक कर लें और आपको बाहर डॉक्टरों के पास भी जाना ना पड़े। तो सबसे बढ़िया है हल्दी के प्रयोग। मैं आज आपको दो तीन हल्दी के प्रयोग बताऊंगा। अगर आप इन प्रयोगों को करेंगे तो आप कहोगे स्वामी जी कमाल हो गया, इस हल्दी ने तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम से बचा लिया। क्या करना है, जैसे ही कहीं पर भी जख्म हो जाए, कहीं पर भी कट लग जाए, जहां से आपको लग रहा है खून निकल रहा है, तो खून बंद करने के लिए सबसे पहले आप हल्दी का पाउडर वहां पर लगा दें। जैसे ही हल्दी का पाउडर उस पर लगेगा तो आप देखेंगे तुरंत थोड़ी सी देर में ही आपको खून आना बंद हो जाएगा। अब जब खून आना बंद हो गया तो मैं आपको हल्दी की एक क्रीम बताने वाला हूं। आप इस क्रीम को घर पे बना लेना। एक चम्मच शुद्ध देसी घी लेना और उसमें एक चम्मच हल्दी मिला देना। दोनों को मिलाकर आपकी क्रीम बन जाएगी। ये क्रीम आपने जख्म पे लगानी है। बस इस क्रीम को दिन में एक बार, दो बार, तीन बार, जब भी आपको लगे आप उसको लगा सकते हैं। ये क्रीम आपके जख्म को रिपेयर करने का काम करेगी। और इस क्रीम का सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि जहां पर भी कट लगा है, जहां पर भी आपको जख्म हुआ है, जहां पर भी आपको घाव हुआ है, वो घाव तो ठीक होगा ही होगा और वहां पर निशान भी नहीं पड़ेगा। अब अंदर से ठीक करने के लिए एक गिलास दूध लें और उसमें आधा चम्मच गर्म दूध ले लें, उसमें आधा चम्मच हल्दी का घोलें और उसको घूट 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 भर के धीरे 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 दिन में दो बार पी लें। हर रोज इसको दो तीन दिन तक पियेंगे तो आप देखेंगे अंदर से जो अंदर से हल्दी है वो आपके ब्लड को प्यूरिफाई करती है और आपके जख्मों को जल्दी से रिपेयर करती है। अंदर से हल्दी ठीक कर देगी। बाहर से जो मैंने आपको क्रीम बताई है वो काम करेगी। और तुरंत ब्लड को रोकने के लिए हल्दी का जो पाउडर लगाने वाला तरीका बताया है उससे आप तुरंत ब्लड रोक सकते हैं। आप इसे आजमाएं, आप कहोगे स्वामी जी क्या चीज़ बताई, इससे तो हमारे बहुत सारे कष्ट कट गए। हमारी जो बार बार डॉक्टर के पास भागना पड़ता था, छोटी छोटी तकलीफें आती थी और रोज़ बच्चे हैं, औरतें हैं, घर में कुछ ना कुछ होता ही रहता है, तो इसका आपको घरेलू इतना बढ़िया उपाय बता दिया। आप इसे करेंगे तो आपको बाहर जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप घर पर ही ठीक हो जाएंगे।